आइए हम लोग रिवाइज करेंगे। शेयर बेस्ड पेमेंट का मतलब यह है जहाँ पर एक पार्टी है, जहाँ पर एक काउंटर पार्टी है। मुझे ये बताओ, आपको शायद डेफिनेशन तो याद ना हो और फोटो याद हो सकती है। फटाफट से मुझे बताओ फोटो के अंदर क्या हो रहा था। एक पार्टी है और एक काउंटर पार्टी है। शेयर बेस्ड पेमेंट का क्या मतलब था? काउंटर पार्टी हमें क्या देती है? गुड्स एंड सर्विसेज। और हम काउंटर पार्टी को क्या देते हैं? इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स। और इसके बाद क्या था? इसके बाद क्या था? इसके बाद क्या था? Very good Behala, Surat, Bharatpur, cash. बस कैश। जबलपुर ने कहा कैश, भरतपुर ने कहा कैश, गिरीश पार्क ने कहा कैश। तो भाई साहब ये शेयर <coughs> शेयर बेस्ड कहां से हुआ? कैश में तुम कोई खरीद रहे हो सामान, शेयर बेस्ड कैसे हो गया? इसके आगे बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, cash based on equity instruments. ठीक है, अच्छा ये बताओ इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं इसमें क्या-क्या चीज आएगी? इसमें जो रिपोर्टिंग एंटिटी है, इसको रिपोर्टिंग एंटिटी भी बोलते हैं, जो रिपोर्टिंग एंटिटी है इसके शेयर्स हो सकते हैं, फिर पेरेंट ऑफ रिपोर्टिंग एंटिटी के शेयर्स हो सकते हैं, सब्सिडरी ऑफ रिपोर्टिंग एंटिटी के शेयर्स हो सकते हैं। फिर मैंने आपसे कहा एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, वेस्टिंग कंडीशंस पक्का होनी चाहिए, यानी मैच्योर होने के लिए कुछ शर्तें होनी चाहिए, मैच्योर होने के लिए शर्तें होनी चाहिए। अगर मैच्योर होने की शर्तें नहीं है तो वैसे ही बेकार हो गई बात। तो वेस्टिंग कंडीशंस आर मस्ट, तभी वो शेयर बेस्ड पेमेंट हम कहलाते हैं कि वो शेयर बेस्ड <coughs> पेमेंट है। कुछ शेयर बेस्ड पेमेंट नहीं होती हैं, यानी कुछ हमारे पास एक्सेप्शंस हैं। मैं भूल गया वो कौन कौन सी एक्सेप्शंस हैं। भरतपुर बेटा भी बाद में ना हम करेंगे कलर एडजस्टमेंट, बार बार बोल रहा कलर एडजस्टमेंट करो। तो एक है कॉन्ट्रैक्ट विद शेयर होल्डर्स, जिनमें हम क्या देते हैं, बोनस या राइट्स। ये किसी और स्टैंडर्ड में कवर्ड है। कौन से स्टैंडर्ड में कवर्ड है? 32 नंबर में कवर्ड है। 32 का 3 गंदा बना है तो 3 साफ साफ लिखता हूं। फिर दूसरा है स्पेकुलेशन मार्केट, जिसे आप डेरिवेटिव भी बोलते हैं। आप लोग वैसे ज्यादा डेरिवेटिव ही बोलते हैं। और ये किस स्टैंडर्ड में? बिजनेस कॉम्बिनेशन। यानी इन तीनों सिचुएशन में शेयर बेस्ड पेमेंट की बात हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब ये कि हमारे पास यहां पर आप शेयर बेस्ड हो भी तो आपके किसी काम की नहीं है, आप इसी को शेयर बेस्ड बोलते हो। इसके लिए हमने अपने पास कहा कि जो वेस्टिंग कंडीशंस होती हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं। <clears throat> वेस्टिंग कंडीशन दो हो सकती हैं, या तो हो सकती है ओनली सर्विस कंडीशन, या हो सकती है service condition plus performance condition. इसके फिर दो पार्ट बनाए जा सकते हैं, <clears throat> service condition with performance condition, लेकिन परफॉर्मेंस कंडीशन कौन सी है? <clears throat> Non market based. Service condition plus performance condition, और परफॉर्मेंस कंडीशन कौन सी है? Market based. हम जब बोलते हैं नॉन मार्केट बेस्ड तो अच्छा, सर्विस कंडीशन का मतलब क्या है कि आपको ज-, नौकरी करनी पड़ेगी, सर्विसेज देनी होंगी। और इसमें क्या है? गिव सर्विसेज, मीट टारगेट्स, और ये टारगेट्स कौन से होंगे? एम्प्लॉय बेस्ड होंगे, यानी उस एम्प्लॉय के या उस मशीन के या उस एसेट के टारगेट होंगे। ये क्या है? गिव सर्विस। और मार्केट बेस्ड क्या है? जो हमारे हाथ में नहीं है, ये मार्केट बेस्ड होंगे, जैसे market price of share of reporting entity, parent of reporting entity, subsidiary of reporting entity. <clears throat> तो हमने कहा ये कंडीशंस हो सकती हैं हमारे पास। फिर हमने आपसे कहा <clears throat> कि हम अपने पास इसकी रिकॉग्निशन एंट्री डालते हैं।
तो मुझे फटाफट से बताओ, इसकी रिकॉग्निशन की जब हमने एंट्री डालने की बात करी तो हमने आपसे कहा इसकी रिकॉग्निशन में हम डेबिट क्या करेंगे और हम क्रेडिट क्या करेंगे। तो मैंने कहा जब डेबिट करेंगे तो हम क्या करेंगे, हम डेबिट करेंगे प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट या इनटेंजिबल एसेट या स्टॉक यानी इन्वेंट्री, या हम सर्विसेज के एक्सपेंसेस बुक करेंगे या एम्प्लॉय कॉम्पनसेशन के एक्सपेंसेस बुक करेंगे, यानी कि हम अपने पास गुड्स या सर्विसेज डेबिट करेंगे, गुड्स या सर्विसेज डेबिट करेंगे। ये जो वैल्यू होगी ये किस पर बेस्ड होगी? डायरेक्ट अप्रोच पर होगी। और अगर डायरेक्ट अप्रोच नहीं लग सकती है तो इनडायरेक्ट अप्रोच पर होगी। मुझे बताओ डायरेक्ट अप्रोच क्या थी? डायरेक्ट अप्रोच क्या थी? फेयर वैल्यू ऑफ गुड्स और सर्विसेज ले लो, अगर मान लो वो रिलायबली कैलकुलेट हो सकती है, नहीं तो और अदरवाइज आप फेयर वैल्यू किसकी ले लो, ऑफ शेयर बेस्ड पेमेंट की ले लो, यानी कि शेयर बेस्ड पेमेंट की फेयर वैल्यू ले लो। ये फेयर वैल्यू जो लोगे इसके लिए हमको 113 नंबर में हमको फेयर वैल्यू निकालनी सिखा रखी है, हमें फेयर वैल्यू निकालनी सिखा रखी है IND AS 113 में। क्या ये फेयर वैल्यू जो निकालेंगे इसके हिसाब से निकालेंगे? The answer is no. यहां पर हमारे पास गाइडेंस दी हुई है ऑन वैल्यूएशन। ये गाइडेंस कहां दी हुई है? इन 102 ही दी हुई है, उसके हिसाब से हम लोग अपने पास काम करेंगे। हमारे पास इस, इसमें गाइडेंस में जो आता है ब्लैक शॉल्स मॉडल या बाइनोमियल मॉडल, यानी इसके हिसाब से हम वैल्यूएशन करते हैं। जब आप इंटरमीडिएट में थे तो आप इन दोनों के अलावा भी कुछ करते थे। इंटरमीडिएट में आप यहां पर क्या करते थे? इंट्रिंसिक वैल्यू पर बेस्ड भी काम करते थे। आप अपने पास इंट्रिंसिक वैल्यू पर बेस्ड करते थे। इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है भाई? Market price on grant dates में से माइनस कर दो एक्सरसाइज प्राइस, तो आप इंट्रिंसिक वैल्यू पर बेस करते थे। हमें इंट्रिंसिक प्राइस नहीं चाहिए है, लेकिन फिर भी कभी-कभी मैं ऐसा हो सकता है कि इससे काम चला लूं। ओके, हम क्रेडिट क्या करेंगे? Share based reserve, SBP reserve, या हम क्रेडिट करेंगे एसबीपी लायबिलिटी। यदि मान लीजिए हम अपने पास सेटल करने वाले हैं इक्विटी में, तो इक्विटी सेटल्ड को हम इसमें लिखेंगे। अगर कैश सेटल्ड है तो यहाँ लिखेंगे। वैसे एक तीसरी चीज भी मैंने आपको बताई थी, कई कई बार ऐसा होता है कि फैंटम सेटल्ड होते हैं। फैंटम सेटल्ड क्या होते हैं? वो होते हैं जहाँ पर ऑप्शन दे दी जाती है, चॉइस दे दी जाती है कि एम्प्लॉय की या अगली पार्टी की मर्जी है कि वो हमसे कैश लेना चाहती है कि शेयर्स लेना चाहती है। उसकी चर्चा मैं इधर नहीं करूँगा, उसकी चर्चा मैं अपने सवालों में आकर करूँगा, वहाँ पर भी यही दो चीजें होंगी। SBP reserve, reserve and surplus सोकी में दिखाया जाएगा। एसबीपी लायबिलिटी करंट या non current liability depending upon कि आपने कितने टाइम बाद पेमेंट <coughs> करनी है उसके हिसाब से ढूंढी जाएगी। जब आप फेयर वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं तो फेयर वैल्यू निकालने के वक्त आप मार्केट कंडीशंस को जरूर कंसीडर करते हैं। जो ये वाली मार्केट कंडीशंस थी, आप इन मार्केट कंडीशंस को कंसीडर करते हो ताकि आपके पास अकॉर्डिंगली सही मायने में फेयर वैल्यू निकल सके। लेटर ऑन अगर कोई भी चेंज होता है इन फेयर वैल्यू, हम उसको इग्नोर कर देते हैं, हम उसको इग्नोर कर देते हैं। फिर मैंने बताया था कंसल्टेंट्स के लिए और एम्प्लॉइज के लिए हमें इनडायरेक्ट अप्रोच ही लगानी चाहिए, आपको इनडायरेक्ट अप्रोच ही लगानी चाहिए। फिर मैं आपके पास आ गया, हमने कहा साहब इतना करने के बाद हमने एम्प्लॉइज स्टॉक ऑप्शन यानी इसॉप्स की बात कर दी, इसमें कंसल्टेंट भी हैं क्योंकि ये झंझट वाला <coughs> केस था तो हमने इसको स्टार्ट कर दिया। यहाँ आकर हमने आपको कुछ टर्म्स बतानी स्टार्ट करी, वो टर्म्स थी वो आपको पता होना चाहिए। एक्सरसाइज प्राइस, मेरे ख्याल से मैं इस बारे में नोट नहीं लिखता, वैसे बोल देता हूँ, जो पैसा एम्प्लॉय को देना पड़ेगा। वेस्टिंग पीरियड, कितने समय की कंडीशंस हैं, पीरियड कितना है। वेस्टिंग डेट, किस डेट को ऑप्शंस तैयार होंगी। फिर लैप्स डेट, किस डेट को ऑप्शन लैप्स हो जाएँगी, कब वो आकर खत्म हो जाएँगी। एक्सरसाइज पीरियड, कितना पीरियड एम्प्लॉय को या कंसल्टेंट को दिया जाएगा कि वो चाहे तो ऑप्शंस खरीद सकता है। फिर fair value on grant date, ये हमको क्यों चाहिए, क्योंकि इसी पर बेस्ड हम काम करेंगे। ये वही वाली फेयर वैल्यू जो ऊपर निकाली गई थी। फिर <clears throat> इसके अलावा आपको इंट्रिंसिक वैल्यू कभी कभार आवश्यकता पड़ सकती है। ये मैंने कुछ आपके साथ टर्म्स बताई। फिर मैं आपके पास आ गया अगली बात पर, वो थी अकाउंटिंग एंट्रीज।
On grant dates, grant date पर आपने क्या एंट्री की? नो एंट्री, क्योंकि आपने कोई भी लेन देन नहीं किया है। ओके, इसका मतलब कोई लेन देन नहीं था, इसलिए यहाँ पर नहीं आएगा। फिर एट ईयर एंड, जब साल खत्म होगा, या अपॉन वेस्टिंग, जो भी पहले हो जाता है, which ever is earlier, भाई साल खत्म होने से पहले ही तुम्हारी वेस्टिंग होगी तो खर्चा जल्दी बुक करना पड़ेगा हमको, तो एंट्री होगी employee compensation to SBP reserve. और ये मैं अपने पास जो खर्चा निकालूँगा, ये खर्चा निकालने का एक फॉर्मूला है, ये खर्चा निकालने का एक फॉर्मूला है। तो फॉर्मूला क्या है? Number of options expected to vest, जो तैयार होंगी ऑन वेस्टिंग डेट्स, फिर फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शंस, किस दिन की बताना मैं भूल गया बेटा, फेयर वैल्यू ऑफ ऑप्शंस किस डेट की थी, फॉन्ट बड़ा करा दीजिए। <clears throat> वेरी गुड, पाली, भरतपुर, द्वारका, नालायक सोनीपत कह रहा है on vesting date, on grant dates, नीले पेन से लिखेंगे। ऊपर भी लिखा है ऑन ग्रांट डेट, कहीं लिखा होगा ना ऑन ग्रांट डेट, नहीं लिखा, चलो कोई बात नहीं। <coughs> इनटू एक्सपायर्ड पीरियड, कितना समय बीत गया, divided by vesting period, minus कर दीजिए जो एक्सपेंस आप ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुके हैं। <coughs> क्या ऐसा हो सकता है कि आपका खर्चा नेगेटिव हो जाए? हाँ, ऐसा हो सकता है कि आपका खर्चा नेगेटिव हो जाए, तो ऐसे में आप अपने पास ये एंट्री को रिवर्स कर देंगे। फिर हमने और भी एंट्रीज आपको बताई थी, काले पेन से लिखना पड़ेगा कि जब मैं अपने पास इस एक्सपेंस को एक और इसी के साथ लिख दूँ, expense transfer to P and L, ठीक है ना, जगह कम हो गई है। फिर हमने आपसे कहा कि जब मैच्योरिटी होती है तो मैच्योरिटी पर जब वो एक्सरसाइज कर लेता है तो एक्सरसाइज करने की एंट्री क्या होगी? Bank account debit, SBP reserve account debit, जो पैसा हमको एक्सरसाइज प्राइस हमको मिला, ये उसकी जो बुक वैल्यू थी, to share capital to security premium. अगर हमारी ऑप्शंस लैप्स हो जाती हैं, लैप्स कब होंगी फटाफट से बताइए, ऑप्शंस कब लैप्स होंगी? मैच्योरिटी के बाद, after vesting dates. Vesting date के बाद इंप्लॉय नहीं ले रहा है तो आप एंट्री क्या डालेंगे? SBP reserve account debit to general reserve, SBP account debit to general reserve. आप जनरल रिजर्व की जगह रिटेन्ड अर्निंग भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। मुद्दे की बात है, it should not go to P and L account, it should go to SOCI, यानी ये सोकी में रहना चाहिए, ये पी एंड एल अकाउंट में नहीं आना चाहिए।
हमने इसके बाद की बातें आपके साथ नहीं करी कि इसके बाद की बातें क्या होती हैं। वैसे इसके बाद की जो बातें हैं वो कौन-कौन सी हैं, वो है मॉडिफिकेशन, वो मैंने आज नोट्स में लिखवाया है। फिर है कैंसिलेशन, हमने अभी आपका इसका नोट भी नहीं लिखवाया है, तो इसका मतलब मैंने अभी आपके साथ मॉडिफिकेशन डिस्कस नहीं की, क्योंकि अगला डायग्राम बनाते वक्त मैं पूरा डायग्राम नहीं बनाऊंगा। तो मॉडिफिकेशन आपके साथ डिस्कस करना है, उसका अलग छोटा वीडियो बना देंगे। और फिर उसके बाद कैंसिलेशन की बात आ गई, ठीक है ना। शक्तिनगर ने कहा है शेयर बेस्ड पेमेंट का कॉन्सेप्ट जो है वो क्यों आया है, ट्रू एंड फेयर पिक्चर के लिए, क्योंकि आपकी कंपनी ने एक ऑब्लिगेशन ओट ली है that needs disclosure. Okay, why it is a liability in cash settle. Park and हमने कैश सेटल का भी अकाउंटिंग स्टार्ट नहीं करी। अगर आपको याद हो तो मैंने इसकी बगल में एक चीज लिखी थी कि हम जो बात कर रहे हैं वो इक्विटी सेटल्ड सीख रहे हैं। मैंने वो आपको रोक करके लिखवाया भी था कि मैं सिर्फ इक्विटी सेटल्ड की बात कर रहा हूं, कैश सेटल्ड की बातें हम बाद में करेंगे। If vesting date is postpone then how will we treat the expense. Vesting date postpone हो जाएगी तो मैं अपना प्लान्ड एक्सपेंस बुक करता रहूंगा जैसे हमने ऑलरेडी कर रखा है। वो आज समझाना है मैंने अपने पास, मैं वहां तक पहुंचा नहीं हूं। <clears throat> तो यहां पर मैं वीडियो को बंद कर देता हूं।